सल्मान की रजोबनने के लिए बेताब सुनाक्षी दफ़ंग 3 को लेकर किया है यह खुला सा बॉक्स आफिस पर जल्द ही दबंग 3 आने वाली है इस फिल्म की चर्चाएं इन दिनो जोरो शोरों से हो रही है वही सल्मान खान इन दिनो अपनी आने वाली फिल्म दबंग 3 को लेकर भी खूब सुर्खियां बना रहे हैं, फिल्म दबंग के दो पार्ट्स आ चुके हैं, जल्द ही इसका तीसरा पार्ट आने वाला है, सलमान के साथ साथ फिल्म की हीरोईन सुनाक्षी सिनहा भी आने वाली फिल्म दबंग टीन के लिए काफी एकसाइटेड हैं, हाल ही हम श्रिलंका में नए साल का जशन मनाने के बाद सुनाक्षी ने सीधे काम की दरफ रुख करने का मन बनाया है, सुनाक्षी ने कहा कि मैं 2019 की इस से बेहतर शुरुआत की काम नहीं कर सकती थी, मैंने कलंग की शूटिंग पूरी कर ली है और मकाउ से लोटने के बाद एक बार शन मंगलवार की शूटिंग शुरू करूंगी और जल्द ही दबंग टीन पर भी काम शुरू करूंगी, मतलब ये है कि पहले सुनाक्षी में शन मंगलवार और कलंग को खत्म करेंगी, इसके बाद वो दबंग टीन में लग जाएंगी, सुनाक्षी की बातों से साफ है कि वो जल्द ही फिर से दमाकेदार वापसी करना चाहती है। उनकी पिछली रिलीज फिल्मों ने कोई खास कमाल नहीं दिखा पाया है। हाल ही में खबर आई थी कि फिल्म की शूटिंग अप्रेल में शुरू हो जाएगी। सब खबर को खुद अरबाज खान ने कमफर्म किया है। अरबाज ने फिल्म को लेकर बात करते हुए कहा कि हाँ दबंग तीन अप्रेल में फ्लोर पर जाएगी। हाला कि हम अभी भी लोकेशन पर विचार कर रहे हैं। इस पर मैं यह कह सकता हूँ कि फिल्म में सल्मान खान है और प्रभुदेवा निर्देशित करेंगे। बतादे कि अरबाज खान इस फिल्म के इस बार प्रोडियूसर है। हाला कि पिछली सीरीज को उन्होंने डाइरेक किया था दबंग 2010 में आए थी। इस फिल्म ने ना सिर्फ सल्मान बलकि सुनाक्षी के करियर को भी सात्वे आस्मान पर पहुँचाया था। सुनाक्षी इसी फिल्म से लॉंच हुई थी। सल्मान की ये पहली एक सा करोडी फिल्म थी। अब दबंग टीन की तैयारिया चल रही है।